हेलो फ्रेंड वेलकम तो मैं यूटूब चैनल टेक्निकल कोस्टन अब मैं हूँ अलोक रंजन और मैं लेकर रहा हूँ वाल फिरीज का आज का आज का जो कोस्टन है दोस्तों वह यह है कि वेर वी यूज ओ एर फेल्ट टू कंटिनुवस थ्रोटलिंग वाल इससे पहले मैंने आपको बता दिया था कि जो कंट्रोल वाल होते हैं चार ट्राइब के होते हैं एक एर फेल्ट टू ओपेज और एक एर फेल्ट टू दोस्तों जब एयर फिल्टू कॉंटिनियूस थ्रोटलिंग की बात आती है तो वो जो है कैसे वक करता है उसके लिए जो इससे पहले हमने बताया था कि इस टेपूट जो कंट्रोल वाल है उसकी कैसी में कहां पर एयर लगी होती है तो सेम उसमें भी यही है इसमें भी हमारी जो इस्टूमेंट एयर जो जाएगी वो जो अपने डायफ्राम में दो जगल से जाएगी एक उपर और एक नीचे अगर हमारा कंट्रोल वाल को खोलना है तो हम अगर उसकेस में क्या करेंगे इस्टूमेंट एयर को हम क्या करेंगे डायफ्राम के नीचे से पास कराएंगे और उपर वाली जो instrument air के supply उसे कम करते जाएंगे इधर बढ़ाते जाएंगे तो air diaphragm पर present देगी और diaphragm जैसे जैसे उपर उठेगा तो ये line है, line में ये अपना gate wall हो या ball wall हो कोई भी control wall हो तो वो धीरे धीरे उपर उठेगा और flow हमारा चला जाएगा सेम ऐसे अगर instrument अगर control wall को बंद करना है तो हम नीचे जो supply कम करेंगे उपर बढ़ाएंगे तो वो क्या करेगा धीरे धीरे डैफ्राम दबेगा डैफ्राम से हमारे spring जो लगे हो दबेगी और जो spring से जो stem लगा है, stem से जो wall लगा है वो दब जाएगा तो यानि कि बंद हो जाएगा लेकिन दोस्तों सेम ये step put की तरह है लेकिन दोस्तों ऐसा क्या होता है कि ये इसको हम continuous throttling wall कहते हैं या उसके cut gharry में रखते हैं दोस्तों इसमें क्या होता है कि same mechanism इसमें क्या होता था कि air fail होती थी तो जहां था वहीं रूख जाता था लेकिन इसमें क्या होगा कि air fail होगी तो एक अलग से अलग से हम एक instrument air reserve tank जो है रखे रहते हैं तो अगर instrument air fail हो गई तो एक अलग से इस control wall को पार्ट कुलरी इस सी control wall को खोलने के लिए एक instrument air reserve tank रखे रहते हैं और उसमें instrument air भरी रहती है जैसे हमारे plant की instrument air fail हुई तो यहां से instrument air reserve tank से तुरंत हमारे instrument air आएगी और ये wall को operate करना शुरू कर देगी और इसमें उतनी air रहती है कि ये जो है control wall को 8 गंटे या 6 गंटे वो process के requirement के अधार पर उसे खोल सके या बंद कर सके या कोई operation में जितना हमें चीहे उसके according उसके according operation जो भी हो उसमें ये समलित हो सके दोस्तों इससे पहले मैंने आपको ये भी बताया था कि कोई भी control wall हो वो maximum अगर हम बात करें तो 3 PSI पे वो control wall खुलना सुरू कर देता है और 6 PSI पे 25% तक खुल जाता है और 9 PSI के pressure पे 50% तक wall खुल जाता है और 12 PSI पे 75% wall खुल जाता है और 15 PSI पे 100% जो है control wall खुल जाता है तो आपको ये समझ में आए कि इसमें क्या है सेम हो stay put ही है बट एक अधर जो है reserve tank instrument air reserve tank लगा देते हैं जो जैसे इप्लान के instrument air fail होई तो तुरांत यहां से air गई और इसे update करने लगी दोस्तों जैसे instrument air reserve tank को वैसे समझे जैसे हम बाइक चलाते हैं बाइक में हमारा reserve oil होता है तो कभी जैसे हमारा petrol खतम होता है तो हम बाइक को reserve लेके जो भी है 40 km पर 45 km कवरफ कर देते हैं तो सेम ऐसे ही ये भी reserve tank है अब चलिए समझते हैं अच्छे से दोस्तों कि क्या है इसे ही तो दोस्तों इसके लिए मैं बहुत अच्छा example आपको दूगा ये हमारा एक PVC reactor है दोस्तों PVC reactor में क्या होता है कि जो vinyl chloride monomer है वो poly vinyl chloride monomer में convert होती है तो उसकी reaction हम थोड़ा सा बताएंगे और आपको एकदम easily समझ में आ जाएगा दोस्तों इसमें क्या होता है कि सबसे पहले हम NS spray कर देते हैं जो anti-scalate agent है जो reactor के दिवालों पे चिपक जागा जिससे scaling या crush नहीं जमेंगे उसके बाद इसमें हम polys water के साथ suspending agent डाल देते हैं क्योंकि ये जो reaction है पीवी सी की वो suspending suspension polymerization reaction है तो ये डाल दिए उसके बाद catalyze डाल दिए इसमें initiator initiator क्या करेगा reaction को start कर देगा उसके बाद हम VC charge करेंगे vinyl chloride monomer charge करेंगे 41-10.05 turn करेंगी 33 minute के लिए है न दोस्तों ये capacity के अधारपय कितनी भी हो सकती है उसके बाद हम HPW charge करेंगे इसमें hot hot जो है hot pressure water जो होता है वो charge करेंगे hot water pressure हम इसलिए करेंगे दोस्तों ताकि वो reaction का जो temperature है उसे achieve करा दे उसके बाद दोस्तों ये जो है reaction time 8 गंटा 8 गंटा ये लेगी तब जाके हमारे पूरी vinyl chloride monomer polyvinyl chloride monomer में also polyvinyl में convert हो जाएगी तो दोस्तों ये सब तो हमने charge कर दिया सब को charge कर दिया और reaction हमारी start हो गई अब suppose करो हमारा कि जैसे हमारी reaction start हो उससी समय instrument air fail हो गई उस condition में क्या करेंगे और उससे पैदे आप ये समझों कि ये जो reactor है रेक्टर का हमारा जो pressure है maintain होना चाहिए 8.5 अगर 8.5 से कम हो रहा है तो हमारा जो reaction बिलकुद batch खराब हो जाएगा बहुत नुक्सान हो जाएगा batch failure हो जाएगा अगर 8.5 से जादा हो जाएगा तो हमारा आप समझो कि system over pressurize होगा PSV pop होगी पूरी environment में हमारा PVC फैल जाएगी और या तो over pressurize के वज़े से explode भी हो जाएगा यानि कि हमें 8.5 भी maintain करना है नो इससे कम न इससे जादा temperature क्या maintain करना है दोस्तों अंठावन डिग्री 58 डिग्री हमें maintain करना है अगर इससे कम किये तो reaction ही नहीं होगी से explode कर सकता है PSP pop हो सकते ही पूरे environment में हमारा vinyl chloride भढ जाएगी और ये है तो हमें क्या करना है कि pressure 8.5 maintain करना है और temperature अंठावन डिग्री maintain करना है तो इसके लिए हम क्या करते हैं कूलिंग वाटर का यूज करते हैं कूलिंग वाटर क्या करता है अंठावन डिग्री मेंटेन करता है अगर अंठावन डिग्री से ज्यादा हमारा temperature भढ रहा है तो ये कूलिंग वाटर का जो control वाला है वो ज्यादा खुलेगा जैसे अगर temperature ज्यादा भढ रहा है तो वो 70% उपनी खोल दे 70% उपनी खोल जाएगी और अंठावन डिग्री मेंटेन हो जाएगा अगर temperature डाउन जा रहा है तो यहीं जो opening है 70% से नव होके ये 30 या 20 या 0 हो जाएगी जिससे वो तुरंत बंद हो जाएगी मतलब पाली जाना बंद हो जाएगा उससे हम इसके temperature को विंटेन करनेगी अब दोस्तों अब हम बता रहे हैं कि ये जो अपनी continuous throttling का जो है importance क्या है सब कुछ करें दोस्तों यहाँ पे आप air fail to open condition 1 में देगे चलना हो condition 1 हमारी कर रहे है कि चलो हम माल लेते हैं कि ये जो है एर फेल होगी तो यह तुरंत खुल जाएगा जो हमारा air fail to open क्या होता है कि जैसे instrument air fail होगी तो तुरंत खुल जाएगा तो जब यह खुलेगा तो वह 100% खुल जाएगा 100% खुल जाएगा तो यह जैकेट में इतना ज्यादा पानी आ जाएगा कुलिंग वाटर कि यह जो 58 डिगरी का टंप्रेचर यह तुरंत घटके बैठ जाएगा यह अलगबग 30 या 32 या 35 डिगरी तक आ जाएगा क्योंकि कुलिंग वाटर ज्यादा मिलेगा ज्यादा हिट ट्रांसफर होगा डाउन चला जाएगा तो उस केस में हमारा क्या होगा रेक्शन टंप्रेचर जो है हमें हमें एच्व नहीं होगा और हमारा पूरा बैच फेल हो जाएगा पूरा नुक्सान हो जाएगा है ना दोस्तों अब चलो कंडिशन नमर दो इसलिए हम अगर एक और मैं बता दो कि यह जो रियक्शन है यह एक जो थर्मिक रियक्शन है अगर अगर हमारा एर फेल टू प्लोज हमें यहां पे लगा दें तो वो क्या करेगी कि इसमें एक जो थर्मिक रियक्शन है इतना ज्यादा हीट इवल्यूट होगी बाहर निकलेगी कि हमारा जैकेट का टमप्रेचर मेंटेन नहीं होगा और यह पूरा रियक्टर पूरा ओबर हीट हो जाएगा और एक्स्प्लोड कर जाएगा अगर हम इसके टमप्रेचर को कंट्रोल ना करें तो तो उसकेश में पानी जब जाएगा नहीं तो रियक्टर टमप्रेचर जैकेट का टमप्रेचर या रियक्टर का टमप्रेचर कंट्रोल नहीं होगा तो इसलिए यहां पर हम एयर फेल्ट टू प्लोज भी नहीं लगाए अब कंडिशन नुमर तीन देख्टें कि एयर पन्त लगा किस्टेपोट का मतलब कि अगर यह उसंप Jewish क McL if था तब इस्टूमेंट एर फेल होगी तो यह 25 परसेंट पर ही रहेगा तो उसकेस में हमें कूलिंग मिल पाएगी और ठीक से तो सब पूच करो यह 25 पर ही खुला है तो पचीस परसेंट अगर यहां पर तंपरेचर बढ़ रहा है तो उसकेस में तो हमारा यह इस्टूमेंट एर फेल होगी तो पूरा का ठंडा कर देगा तो वहां भी हम इस्टूमेंट एर जो है इस्टेपूट भी नहीं लगाएंगे क्योंकि वाल के ओपनिंग पता ना क्या होगी कम होगी ज्यादा होगी सपोर्ज कर जीरो थी उस समय तो यह जीरो ही रह जाएगी तो यह भी हम क्या करेंगे नहीं लगाएंगे वहां पर हम क्या लगाएंगे दोस्तों वहां पर हम लगाएंगे एर फेल्टू एर एक अलग से रिजर्व इस्ट्रूमेंट एयर टेंक हम लगा देंगे जो आठ घंटे इस इस कंट्रोल वाल को ऑपरेट करें इसके टंप्रेचर को देखते हुए या रियक्शन को देखते हुए यह अपने आप खुलेगा बंद करेगा ज्यादा होगा या कुछ भी तो जहां तो वहां पर हम अधिकतर इस इस्ट्रूमेंट वाल का यूज करेंगे क्योंकि उसकेश में हम ना अगर यह इस्ट्रूमेंट डिजर्व टाइंग होगा तो आप उससे उससे कर सकते हो दोस्तों जितने भी कंट्रूल वाल है उनकी मैंने जो अपने YouTube की थम निल है जो में में है उसी पे उसका चितरत दे रखा है आप उस उससे दो मीने ठोक के आप देख सकते हो कि उसकी टैपिंग कहां से जा रहे है कहां से आ रहे है इस इस कंट्रोल वाल के लिए मैंने जो दिया है तो उसमें बस हमने एक सिलेंडर जो हैं दो सिलेंडर वो बना के डाल रखे हैं और बाकि जो वो सिलेंडर है और बाकि वो जो हमने इस्टेपुट में जो कंट्रोल वाल में कंट्रोल वाल पढ़ाया था तो उसके थमनिल में जो कंट्रोल वाल है सेम वहीं है अगर आ हमारा continuous throttling wall में जो cylinder है वो cylinder हो जाएगा और जो stepput में जो XCV है जिसमें हमारी दोनों तरफ से अमारी नोजल जा रही है instrument here की तो वो control wall हो जाएगा तो यानि कि दोनों का combination यह हो जाएगा अगर इसे आप हटा दो तो यह stepput हो जाएगा तो